हेलो फ्रेंड्स, मैं Nigamananda Sahoo स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं axis business cycle fund के बारे में। ये एक ओपन एंडेड इक्विटी स्कीम है जो प्रिडोमिनेटली बिजनेस साइकिल थीम को फॉलो करने वाला है। सो ये जो एनएफओ है दो फरवरी को ओपन होने वाला है और ये सोलह फरवरी तक चलने वाला है। सो आई डिटेल जानते हैं इस फंड के बारे में। इससे पहले आपने अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस करें ताकि जो भी मेरे नए वीडियोज़ अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। सो आइए डिटेल में नज़र डालते हैं। आइए समझने की कोशिश करते हैं बिजनेस साइकिल होता क्या है। जैसे इकोनॉमी का जो स्लो डाउन होता है या ग्रोथ होता है वो डिपेंड करता है जीडीपी के ऊपर डिपेंड करता है, मैक्रोनॉमी, मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल के ऊपर डिपेंड करता है। सो बिजनेस साइकिल डिटरमाइन करता है कंपनी का फॉर्च्यून डिटरमाइन करता है और एक्सटेंशन परफॉर्मेंस का, स्टॉक का परफॉर्मेंस उसके ऊपर डिपेंड करता है over the medium term. So during ups and downs, ups and down के चलते डिफरेंट टाइम फ्रेज पे स्टॉक आउट परफॉर्म करता है या तो अंडर परफॉर्म करता है, depending upon the situation. So अगर हम बात करें, ये एक थेमेटिक फंड है जो बिजनेस साइकिल इन्वेस्टिंग एक थेमेटिक, थेमेटिक फंड है जो एम करता है wealth creation in the long term. Okay, so India की बिजनेस साइकिल की बात करें दो हज़ार तेरह से लेके दो हज़ार अट्ठारह तक एक्सपेंशन फेज पे था, उसके बाद स्लो डाउन आया कोरोना के बाद और अभी एक्सपेंशन फेज में चल रहा है। सो, हम कैसे इन, आ, पता करें कि एक्सपेंसेस में क्या-क्या एक्टिविटीज़ होता है, पीक में क्या होता है, तो आइए डिटेल जानते हैं। जैसे एक्सपेंशन फेज में इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है, रिबाउंड करता है और इसके साथ कैपेसिटी यूटिलाइजेशन होता है, क्रेडिट ग्रोथ होता है और इसके साथ इंटरेस्ट रेट कम होता है, अनएम्प्लॉयमेंट कम होता है, साथ ही साथ कैपेक्स भी बढ़ता है। सो, पीक में क्या होता है, स्टेबिलाईज होता है इकोनॉमी और एबव नॉर्मल कंडीशन होता है कैपिटल कैपेसिटी यूटिलाइजेशन और क्रेडिट ग्रोथ स्ट्रांग होता है, इंटरेस्ट रेट धीरे धीरे बढ़ता है, अनएम्प्लॉयमेंट कम होता है। सो, इस हिसाब स्लो डाउन में डिक्लाइन होता है इकोनॉमिक एक्टिविटी और इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है और थ्रू, थ्रो फेज में यानी लास्ट फेज में बॉटमिंग आउट होता है और यहाँ पे normal below normal capacity utilization होता है और क्रेडिट ग्रोथ बहुत वीक होता है, अनएम्प्लॉयमेंट हाई होता है। सो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक है इकोनॉमिक साइकिल का। सो बिजनेस साइकिल जो होता है ये पोर्टफोलियो ड्रिवन कैसे होता है, जैसे फुल रिसेशन फेज पे होता है वहाँ पे कुछ स्टॉक्स, कुछ पर्टिकुलर सेक्टर आउट परफॉर्म करते हैं in comparison to other sector या स्टॉक। सो डिफरेंट स्टेजेस पे, डिफरेंट साइकिल पे जो है अलग-अलग सेक्टर, अलग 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 स्टॉक्स आउट परफॉर्म करते हैं। सो, उस हिसाब से इस पोर्टफोलियो के अंदर पोर्टफोलियो बनाया जाता है, स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया जाता है। ये थेमेटिक फंड बेसिकली आइडेंटिफाई करने वाला इकोनॉमिक ट्रेंड्स को, सेक्टर स्पेसिफिक साइकिल को उसके बाद जो बॉटमिंग ऑफ स्टॉक होता है वहाँ पे स्पेसिफाई करके पोर्टफोलियो बिल्ड किया जाता है। तो ये एक बेहतर ऑप्शन रहेगा इन्वेस्टिंग के लिए। सो सेक्टर की बात करें, अलग-अलग टाइम फ्रेम पे अलग-अलग सेक्टर परफॉर्म करते हैं। जैसे कि 2012 में, 2013 में F M C G out perform किया था। इस तरह अलग-अलग टाइम फ्रेम पे अलग-अलग स्टॉक्स या आपका सेक्टर आउट परफॉर्म करते हैं। इंडिया की कैपेक्स साइकिल की बात करें, अगर देखिए 98 से लेके 2002 तक, और उसके बाद एक्सपेंशन फेज आया 2003 से 2005, पीक फेज 2004 से 8 तक था। 2009 से लेके 2012 तक स्लो डाउन देखने को मिला, यानी नेगेटिव ग्लोबल सेंटीमेंट के चलते। उसके बाद 2013 से लेके 2020 तक स्लो डाउन या थ्रो फेज में चल रहा था। अभी एक्सपेंशन फेज में चल रहा है, ये 2021 से लेके 2024 तक रहने वाला है। सो की फोकस एरिया कहाँ पे रहेगा? Integrating India in global supply chain, made in India initiative, उसके बाद रैपिड इंफ्रास्ट्रक्चर जो रैंप अप चल रहा है इंडिया के अंदर, ये एक की फोकस रहने वाला है। और डीकार्बोनाइजेशन एक फोकस रहने वाला है डीकार्बोनाइजेशन के अंदर। आइए डिटेल में जानते हैं Axis Business Cycle Fund के बारे में। ये एक open ended equity scheme follow करने वाला है, business cycle best investing theme के अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाला है। सो बिजनेस साइकिल इन्वेस्टिंग का डिटेल क्या होता है कि ये हाई कन्विक्शन ड्रिवन इन्वेस्टिंग होता है, जो फॉरवर्ड लुकिंग इन्वेस्टिंग होता है, फोकस रहता है मीडियम टर्म ग्रोथ के लिए और हाई कन्विक्शन स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। यानी ये एलोकेशन सेक्टर के अंदर होगा जहां रिसर्च इंडिकेटर बताएगा वहां पे इन्वेस्टमेंट करता है, और रिस्ट्रक्चर किया जाता है पोर्टफोलियो वंस इंडस्ट्री साइकिल जब खत्म होता है। सो इन्वेस्टिंग अप्रोच रहेगा बिजनेस साइकिल इन्वेस्टिंग। इसमें दो साइकिल होते हैं, जैसे इकोनॉमिक साइकिल होता है मैक्रो फैक्टर्स के ऊपर, यानी कंट्री का GDP, inflation, monetary policy, fiscal policy के ऊपर ये डिपेंड करता है। और सेक्टर साइकिल होता है जहाँ पे इंडस्ट्री स्पेसिफिक साइकिल होता है, company position, competitive advantage, growth prospects को नज़र में रखता हो रखते हुए इन्वेस्टमेंट किया जाता है। So why Axis Business Cycle Fund? ये बेसिकली हाइब्रिड अप्रोच रहेगा investing, mix of top down and bottom up approach रहेगा, फ्लेक्सिबिलिटी रहेगा सेक्टर के ऊपर ओवरवेट या अंडरवेट रहने का, और इसमें कोई मार्केट का बायस नहीं रहेगा, डायनेमिक थीम रहेगा और इसमें क्वालिटी फोकस रहेगा, यानी जो पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर अच्छे स्टॉक होंगे इसमें इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। सो फंड फैक्ट्स की बात करें, business cycle Axis Business Cycle Fund है, ये थीमेटिक फंड है। Fund manager mister Ashish Ashish Nayak and Hitesh Das है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपये, बेंचमार्क निफ्टी 500 ट्राई, एनएफए पीरियड 2 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक है। फंड पोजिशनिंग की बात करें, इसमें हाई रिस्क होने वाला है, रिटर्न भी काफ़ी अच्छा इसके अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये फोकस इक्विटी फंड के फोकस इक्विटी फंड से ज़्यादा रिस्क होने वाला है और मिड कैप फंड के फंड से कम रिस्क होने वाला है। इस हिसाब से आपको रिटर्न भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है।
ये फंड जो है हाई रिस्क होने वाला है, जो सिक्लिकल अपॉर्चुनिटी का बेनिफिट उठाना चाहते हैं उनके लिए बेहतर है। रिस्क की बात करें, ये थीम जो है ये ओपन एंडेड इक्विटी स्कीम है, इन्वेस्टमेंट करने वाला है, बिजनेस साइकिल थीम को फॉलो करने वाला है। जो इन्वेस्टर लॉन्ग टर्म में कैपिटल अप्रिसिएशन चाहते हैं उनके लिए एक बेहतर ऑप्शन है। ये इक्विटी इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट करने वाला है, जहाँ पे डायनामिक एलोकेशन रहेगा और ख़ास करके ये प्रीडोमिनेटली इन्वेस्टमेंट करने वाला है बिजनेस साइकिल थीम के अंदर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो like share करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, मिलते हैं और एक वीडियो के साथ।